बीज लगाने से पहले हम उसके लिए मिट्टी बनाते हैं और मिट्टी बनाते समय ना आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे कि मिट्टी हल्की होनी चाहिए ताकि बीज के ऊपर ज़्यादा वजन ना पड़े और बीज आसानी से जर्मिनेट हो सके। मिट्टी वेल ड्रेन हो ताकि एक्स्ट्रा पानी उसमें से निकल सके और साथ में मिट्टी के अंदर अच्छे से मॉइस्चर बना रहना चाहिए। इन बातों को ध्यान रखते हुए आप मिट्टी बनाइए। मिट्टी कैसे बनाना है इसके ऊपर डिटेल वीडियो हमारी मौजूद है, आप उसे देख सकते हैं। तो फिलहाल हमने यहाँ पर 30% नॉर्मल मिट्टी, 30% COCOPEAT, 30% बालू और 10% यहाँ पर कंपोस्ट का मिक्सचर हमने लिया है। सीड स्टार्टर बनाते समय मैंने आपको बताया था कि इसमें जितनी भी चीज़ें हम यूज करेंगे सबको अच्छे से छान लेंगे, उसे अच्छे से धूप में सुखा लेंगे ताकि मिट्टी में कोई फंगस या इन्फेक्शन हो तो ख़त्म हो सके। लेकिन इतना सब करने के बाद भी इनके रहने के चांसेस होते हैं। तो यहाँ पर मैं FUNGISIDE का इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पर साफ़ FUNGISIDE लिया है। इसके जगह पर आप बाविस्टिन, ट्राइकोडर्मा या फिर कोई दूसरा FUNGISIDE का इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच के करीब मैं इसमें FUNGISIDE डाल रहा हूँ। अगर आपके पास FUNGISIDE ना हो तो आप ऐसे ही सीडलिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बीज लगाने के लिए आप ट्रे का इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटे गमलों का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस तरह से डब्बे को बीच से काट कर ट्रे बना सकते हैं। ध्यान रखना है कि आपके गमले में, आपके ट्रे में अच्छे से होल्स बने होने चाहिए ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है इसमें से अच्छे से निकल सके। इतना सब आपको करने के बाद जो होल्स हैं आपको उसे कपड़े की मदद से या फिर पत्थर के टुकड़े की मदद से आपको ढक देना है ताकि इसमें से मिट्टी बाहर ना निकले। इसके बाद आपको मिट्टी रखना है और इसे बराबर कर लेना है। मिट्टी को बराबर करने के बाद इसके ऊपर आप बीज लगा सकते हैं, लेकिन बीज लगाने के बाद ये अपनी जगह से हिले नहीं, इसलिए मैं इसमें पहले ही पानी दे देता हूँ। आप चाहो तो आप बीज लगाने के बाद भी पानी दे सकते हो। तो बीज लगाने से पहले ना इतनी तैयारी आपको करके रखनी है। अब हम बात करते हैं बीज की। तो सीड्स अलग-अलग तरह के होते हैं, कुछ बीज बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं और कुछ काफ़ी बारीक और काफ़ी हल्के सीड्स होते हैं। जब हम सीड लगाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि मिट्टी के अंदर ही सीड गल जाता है। कई बार पौधे बनते हैं और पौधे बनने के बाद सीड के जो ऊपर का कोट होता है, जिसे सीड कवर भी बोलते हैं, ये पौधे के साथ ही चिपके रहते हैं, जिसके कारण नए पत्ते बनने में काफ़ी समय लग जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि जो सीड है ना, इनके जड़ें मिट्टी के ऊपर आ जाती हैं और पौधा धीरे-धीरे सूखने लगता है। बीज को जब सही गहराई में नहीं लगाया जाए तो ऐसी दिक्कतें आम बात होती हैं। तो बीज लगाते समय आपको एक रूल याद रखना है, बीज जितना बड़ा होगा उसके साइज से दोगुने गहराई में आपको उन्हें लगाना है। मान लीजिए मैंने हाफ इंच का एक सीड लिया तो उसे हम एक इंच के गहराई में लगाएंगे। ऐसा करने से आपके बीज अच्छे से जर्मिनेट होते हैं और पौधे हेल्दी तैयार होते हैं।
अब फिर से हम अपने बीज को दो हिस्सों में बांटेंगे। पहले हिस्से में वैसे सीड्स होंगे जो साइज में बड़े हों, सीड कवर हार्ड हो या फिर बीज के जो छिलके होते हैं ये थोड़े मजबूत हो। इसमें लौकी, कद्दू, तोरई, करेला और दूसरे बेल वाली सब्जियां जैसे कि खीरा, ककड़ी, ये सभी शामिल होती हैं। इसके अलावा जो पेड़ के बीज होते हैं जैसे कि आम, जामुन, लीची, इनके बीज भी थोड़े मोटे होते हैं और इनके ऊपर सीड कवर होता है। इन सभी बीजों को लगाने से पहले बीज के आकार से दोगुना गहरा हम मिट्टी में गड्ढा बनाते हैं और फिर अपने बीज हम उसमें लगाते हैं। अगर आप लौकी, तोरई या फिर कद्दू के बीज लगा रहे हैं तो बीज के एक हिस्से नुकीले होते हैं, इसे मिट्टी के अंदर दबाया जाता है। तो मिट्टी में बिना छेद बनाए भी आप इस तरह से बीज को लगा सकते हैं। बस ध्यान रखना है कि बीज सही गहराई में लगे और फिर जो ऊपर खाली हिस्सा बचेगा उसमें हम फिर से मिट्टी भर देंगे। अब मिट्टी कैसे भरना है, तो बस खाली जगह आपका कवर हो जाए इतना ही उसमें मिट्टी डालें और मिट्टी डालने के बाद बस हल्के हाथों से उसे इस तरह से मिला दें। गमले में थोड़ा सा और पानी देना है और अपने गमले को धूप में रखें। कुछ ही दिनों में आपके बीज जर्मिनेट हो जाएंगे। अगर दूसरे हिस्से की बात करें तो इसमें वैसे बीज आते हैं जो आकार में थोड़े छोटे हो, हल्के हो और जिनके सीड कोट या सीड कवर पतले हो। इन्हें लगाने के लिए हम मिट्टी को एक समान समतल करते हैं, इसके ऊपर बीज को अच्छे से फैला देते हैं और बीज के ऊपर मिट्टी की एक पतली सी परत बिछा देते हैं। बीज अच्छे से ढक जाए उतनी ही पतली परत हम इसके ऊपर बिछाते हैं। इस तरीके से हम सभी फूलों वाले बीज, हल्के और छोटे सब्जियों के बीज जैसे कि टमाटर, मिर्च और बैंगन, इन सभी को हम ग्रो कर सकते हैं। मिट्टी के ऊपर हमने सीड अच्छे से बिछा दिया है और मिट्टी से इसे हमने कवर भी कर दिया है। इसमें थोड़ा सा और पानी देने के बाद हम अपने पॉट को या फिर कंटेनर को धूप में रखेंगे। अगर आपके यहाँ पर अभी गर्मी है, तेज़ धूप पड़ रही है, तो आप अपने गमलों को पार्शियल शेड में रखें जहाँ इसके ऊपर इनडायरेक्ट धूप पड़े। तो कुछ इस तरह से हम अपने सीड्स की सीडलिंग कर सकते हैं। लेकिन कुछ और पौधे होते हैं जैसे कि लेट्यूस, पेटूनिया, Osteospermum, Gaillardia, इनके सीड जब आप लगाते हैं तो इन्हें जर्मिनेट होने के लिए रोशनी की ज़रूरत पड़ती है। तो जब भी आप इस तरह के पौधे लगाएं, इनके सीड्स को आपको कवर नहीं करना है। बस आपको मिट्टी तैयार करना है, उसमें अच्छे से पानी दे देना है और अपने सीड्स को मिट्टी के ऊपर फैला देना है। सीड्स को फैलाने के बाद आपको हल्के हल्के उसे मिट्टी के ऊपर दबा देना है ताकि सीड अपनी जगह से नहीं हिले। इतना करने के बाद आप अपने गमलों को ऐसी जगह पर रखें जहां इसे सूरज की रोशनी मिलती रहे। सीड्स को अच्छे से लगाने के बाद आप अपने गमलों को ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक से कवर कर सकते हैं। कवर करने से एक अच्छा सा सराउंडिंग बनेगा, सीड जल्दी जर्मिनेट हो पाएंगे और आपके जो सीड हैं ये चिड़िया और कीड़ों से बचे रहेंगे।
तो अभी तक हमने बीज लगाने के दो अलग-अलग तरीके सीखे। पहले में हमने बीज को मिट्टी के अंदर दबाया था और दूसरे में बीज को मिट्टी के ऊपर बिछाकर फिर उसे मिट्टी से कवर किया था। बीज लगाने के बाद जब पौधे तैयार होंगे तो यहाँ पर हम दो काम कर सकते हैं। या तो पौधों को हम उसी जगह पर ग्रो होने के लिए छोड़ सकते हैं या फिर उन्हें नए गमलों में लगा सकते हैं। तो फिर से हम अपने सीड्स को दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। पहले कैटेगरी में वैसे सीड्स होंगे जिन्हें ट्रांसप्लांट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसे हम सेम जगह पर ग्रो कर सकते हैं। और दूसरे कैटेगरी में ऐसे सीड्स की बात करेंगे जिन्हें हमें ट्रांसप्लांट करना चाहिए, हम उन्हें अलग-अलग लगा सकते हैं। पहले ग्रुप में बेल वाली सब्जियाँ जैसे कि लौकी, कद्दू, करेला, बीन की वैरायटी जिसे हम सेम के नाम से भी जानते हैं, मिट्टी के अंदर लगने वाले सब्जियाँ जैसे कि मूली, गाजर, चुकंदर, शलजम और पत्तेदार सब्जियाँ जैसे कि धनिया, मेथी, पालक। इन सभी सब्जियों के पौधे हम ट्रांसप्लांट नहीं करते हैं। पौधे ग्रो होने के बाद हम उसे उसी गमले में ग्रो होने के लिए छोड़ देते हैं। इसीलिए जब भी आप इस तरह की सब्जियाँ अपने यहाँ ग्रो करें, इनकी ज़रूरत के अनुसार आप गमले का चुनाव करें ताकि बाद में पौधे को कोई दिक्कत ना हो। बेल वाली सब्जियों की बात करें तो इन्हें ग्रो करने के लिए आपको बड़े गमले की ज़रूरत पड़ती है। बेल वाली सब्जियों को ट्रांसप्लांट नहीं किया जाता है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि आप पहले इनके पौधे तैयार करो और फिर इसे अलग-अलग जगह में ट्रांसप्लांट कर दो, तब आप क्या कर सकते हो कि आप किसी बड़े गमले जैसे कि चार से पाँच इंच के गमलों में इनके पौधे तैयार कर सकते हैं। और जब पौधे निकल आएँ, पौधे बड़े हो जाएं, तब आप इनकी जड़ों को बिना डैमेज किए हुए इन्हें बड़े गमले में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। बस ध्यान रखना है कि इनकी जड़ें डैमेज ना हो, वरना ग्रोथ अफेक्ट हो सकता है। ज़मीन के नीचे लगने वाली सब्जियों की बात करें तो इन सब्जियों के लिए गहरे गमले और चौड़े गमले की ज़रूरत पड़ती है। मान लीजिए हमें मूली के सीड लगाने हैं तो इनके लिए कम से कम आठ इंच के गहराई वाले गमलों का चुनाव करें। ज़मीन के नीचे लगने वाली सब्जियों के बीज एक दूसरे से कम से कम चार इंच के दूरी पर लगाए जाते हैं। अगर आप गमलों में लगा रहे हैं तो इसे दो से ढाई इंच की दूरी पर लगा सकते हैं। तो आपको कितने सीड्स अपने गमले में लगाने हैं और कितने सीड आ सकते हैं उसमें, उसी के हिसाब से आप अपने गमले की चौड़ाई का ध्यान रख सकते हैं। इनके बीज छोटे-छोटे गड्ढे में लगाए जाते हैं, तो मिट्टी के अंदर आपको हाफ इंच से लेकर एक इंच तक का गड्ढा बनाना है और गड्ढे में अपने एक-एक बीज गिरा देने हैं। बीज बोने के बाद गड्ढे को आपको इस तरह से ढक देना है और इसके ऊपर फिर से आपको हल्के-हल्की वाटरिंग कर देनी है। गमले को आपको फुल सनलाइट में रखना है। कुछ ही दिनों में आपके सीड जर्मिनेट हो जाएंगे। यहाँ पर हमने मिट्टी में मार्कर से और हाथों से गड्ढा बनाया है, लेकिन कई बार क्या होता है कि नर्सरी में या फिर खेतों में मिट्टी में गड्ढा करने के लिए एक टूल इस्तेमाल किया जाता है जिसमें पहले से स्केल बने होते हैं। इस टूल को डिब्बल कहते हैं और इसी कारण से इस प्रोसेस को डिबलिंग भी कहा जाता है। अगर लीफी वेजिटेबल्स या फिर पत्तेदार सब्जियों की बात करें तो इनके अंदर लंबी जड़ें नहीं बनती हैं, तो इन्हें ग्रो करने के लिए आप कम गहराई वाले गमलों का इस्तेमाल कर सकते हैं। पाँच से छः इंच के गहराई वाले गमलों से आप इनकी शुरुआत कर सकते हैं। बाकी कम गहराई और ज़्यादा चौड़ाई वाले गमले इनके लिए बहुत सही रहते हैं।
बीज लगाने के लिए आप मिट्टी को भुरभुरा कर लीजिए और मिट्टी में अपने सीड को फैला दीजिए। सीड्स को थोड़ी-थोड़ी मिट्टी से कवर कर दीजिए और बस आपके सीड लग गए हैं। कुछ दिनों में आपके सीड जर्मिनेट हो जाएंगे और आपके पौधे भी तैयार हो जाएंगे। पहले ग्रुप में हमने ऐसे सीड्स की बात की जिन्हें हमें ट्रांसप्लांट नहीं करना है। इन सब के अलावे जितने सीड्स बच जाते हैं, जैसे कि सभी सीजनल फूलों वाले बीज हो गए, दूसरे सब्जियों के बीज जैसे कि गोभी, बैंगन, टमाटर, मिर्च, इन सभी के बीज आप ग्रो कर सकते हैं। जब पौधे बन जाएं तो आप इन्हें अलग-अलग गमलों में लगा सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि सीड्स कैसे लगाते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है सौरभ और इस वीडियो में आपका स्वागत है।